व्रिंदावन के सुन्दर एवं रमणी ये वातावरण में हर तरफ श्री राधा एवं श्री कृष्ण की भक्ती के स्वर्गूंजते है साधुजन भजन क्रिया में मग्न रहते हैं एवं पशुपक्षी भी मानू निरंतर हरिनाम करते हैं श्री श्री राधा दामोदर जी के सुन्दर मंदिर में रहकर भक्ती ग्रंथों का अनुवात कर रहे प्रभुपाजी वहां आराम से रह सकते थे पर फिर भी क्यों इतनी व्रिद्धावस्था में वो बिना किसी सहयोग के अकेले एक ऐसे सफर पर चल पड़े जो कि भौतिक द्रिष्टी से अतिकठिन था व्रिद्धावस्था में वो भी अपनी उम्र के बाकी लोगों की भाती आराम कर सकते थे किन्तु प्रभुपाजी की करुणा और उनके गुरु के आदेश के प्रति उनका समर्पन उन्हें अमरीका तक ले आये पर समझने की बात ये है कि प्रभुपाजी अमरीका अकेले नहीं आये थे प्रभुपाजी अपने हृदय में व्रिंदावन और व्रिंदावन नायक श्री राधा एवं श्री कृष्ण को साथ ले कर आये थे और साथ ही साथ अपने गुरु परंपरा का आशेरवाद भी लाए थे क्योंकि जिस इसकौन की स्थापना वो करने जा रहे थे उसके द्वारा कृष्ण प्रेम की जो बाण आने वाली थी उसका साक्षी इतिहास को बना थे और जिसकी भविश्चे मानी 500 वर्ष पूर श्री चैतन्य महाप्रभू के पार्षद श्री नित्यानन प्रभू कर चुके थे इसकौन की स्थापना के पश्चात अब तक विश्वभर में लगभग 95,000 भक्तों ने आध्यात्मिक दीक्षा लेकर हरिनाम का जब करने एवं वैश्णल नियमों का पालन करने का प्रण लिया है पाश्चाति देशों में रहने वाले भक्तों के लिए तो ये त्याग और भी महान है उन्होंने तो कभी कृष्ण और राम का नाम सुना ही नहीं था वो सब कैसे शुद्भक्ती में लग गए इसमें सबसे बड़ा योगदान तो स्वयम श्री प्रभुपाजी की पुस्तकों का है भक्ती वेदान्त बुक ट्रस्ट द्वारा 1986 से अब तक पावन करोड पुस्तकें एवं पत्रिकाएं पचास से अधिक भाशाओं में प्रकाशित एवं वित्रित की जा चुकी है इनको पढ़ने मातर से जीवन के अनसुलजे प्रशनों का सठीक एवं प्रायोगिक उत्तर मिल जाता है श्री प्रभुपाजी द्वारा इसकौन की स्थापना की समय चिन्नित उद्देशियों में से एक दूरगामी धेय था सदस्यों को एक जुट करके एक सरल एवं प्राकृतिक जीवन जीने की प्रेर्णा देना विश्व में इसकौन के 65 से अधिक खेत एवं परियावरन गाओं है वैदिक और वैष्णव संस्कृतियों ने सरवदा श्री कृष्ण की प्रियागो माता की सेवा पर विशेश रूप से बल दिया है इस निश्चे को इसकौन ने सरवधा प्रमुक रखा है भक्ति द्वारा हमारे हृदय में करुणा की भावना उत्पन होती है हरे कृष्ण फूड फॉर लाइफ प्रोग्राम दुनिया का सबसे बड़ा शाकाहारी भोजन राहत प्रदान करने वाला संगठन है 1974 से चल रही इस सेवा की अंतरगत 40 से अधिक देशों में भक्त 20 लाग से अधिक लोगों को मुफ्त भोजन प्रदान करते हैं जिन में बेघर और बेसाहारा बच्चे और बूढ़े शामिल हैं इसका प्रमाण है 12 जून 2005 को स्टीज जॉब्स द्वारा स्टानफॉर्ड विश्रविद्याले में दिया गया प्रसिद्ध भाश्र जिसके दौरान वो याद करते हैं कि किस तरह हर रविबार रात को साथ म मील चलकर वो हरे कृष्ण मंदिर जाते थे ताकि उन्हें सप्ताह में एक बार तो अच्छा भोजन प्राप्त हो सके भारत में इस सेवा के माध्यम से प्रती दिन 12 लाख बच्चों को मिड़े मील दिया जाता है इसकौन का मधुर कीर्दन तो आपने सुना ही होगा संगीत किसे नहीं आकरशित करता उस पर से यदि वो हरिनाम की आध्यात्मिक धनी हो तो किसी का भी जूमना स्वाभाविक है इसी से आकरशित होकर 1970 की दश्रक में लंदन के एक प्रमुख रॉक बैंड बीटुल्स के गायक जॉर्ज हरिसन ने श्री प्रभुपात के शिश्यों के साथ राधाकृष्ण मंदिर नामक सुपर हिट आल्बम भी निकाला था इसकौन द्वारा भारत का प्राचीन श्री जगनात रत यात्रा उपसर अब विश्व के सभी बड़े शहरों में मनाया जाता है जहां हजारों लोग भगवान के विशाल रत को खीचते हैं ये सब श्री प्रभुपाद एवं इसकौन की ही तो देन है आज के समय भी लगभग हजार कीर्टन पार्टियां विश्व भर में हर सप्ता हरे कृष्ण नामका संगीर्टन पार्क समुद्र तटों सड़कों के किनारे एवं अन्य सार्वजनिक स्थानों पर करती है इसकौ से ज्यादा लोगों ने इसकौन द्वारा विद्रेद कृष्ण प्रसाद ग्रहण किया है अधिक से अधिक लोगों तक हरि नाम एवं भक्ति का संदेश पहुचाने के लिए विश्व में इसकौन की इस समय 670 मंदिर, केंद्र एवं विद्याले है ये केंद्र पारंपरिक और नव वैदिक वास्तुकला का शांदार उदारा है पश्चिम वर्जिनिया का सोने के गुंबद वाला इसकौन मंदिर, नियू यूर्क टाइम्स अखबार द्वारा अमेरिका का ताजमहल कहा गया है ये सभी केंद्र भवी होने के साथ-साथ भक्तिमाई द्रिष्टिको के लिए आते हैं एवं किसी न किसी प्रकार से प्रभुपाज जी द्वारा वैदिक जीवन शैली एवं भक्ति की शिक्षा से लाभानवित होते हैं प्रॉक हो प्रॉक होते हैं लिए भी एवं किसी प्रभूर जारः ब्न शैली एवं dizer प्राः ओतramosिन होते हैं शिक्षावित इतिहासकार डॉक्टर अलबश्चम ने इसकौन रुपी हरिनाम आंदूलन को पश्चमी दुनिया के इतिहास में एक महत्पून तथ्य माना भारती युवाओं से इसकौन को खास उमीद है वैदिज्ञान तो वैज्ञानिक तरीके से प्रश्णोत्तर के माध्यम से जानना चाहिए और आज का एक्स्प्रेशन 2016 कानपूर के युवाओं को प्रेरित करने के लिए हमारा ये एक विनम्र प्रयास है और रूनो को रोटीना इनो चाहिए मोसा मोपोती ता प्राबुना ही तριबूर्बाने ता प्राबुना इनो प्राबुना इनो चाहिए प्राबुना इनो चाहिए त्मारे जानने जाए क्रिपा को रिए शोया मोदी दोया मंदी दोया मंदी दोया